हेलो एवरीवन, हम class 8th geography NCERT को स्टडी कर रहे हैं और आज के इस वीडियो में हम इस बुक का चैप्टर नंबर 4 जिसका टाइटल है कृषि, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक फैक्ट्स हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति जो है वो कैसे हुई है। एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्दों एगर या एग्री जिसका अर्थ मृदा और कल्चर जिसका अर्थ कृषि करने से हुई है। अब यहाँ पर कुछ बेसिक बातें बताई हुई हैं कि कोई भी जो पौधा है उससे हम कुछ भी परिष्कृत करते हैं और फिर उस परिष्कृत पदार्थ से हम कुछ उत्पाद बनाते हैं। तो इस तरीके से उत्पाद तक का जो रूपांतरण होता है इसमें तीन प्रकार की आर्थिक क्रियाएं सम्मिलित हैं। ये प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्रिया है। और ये जो प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्रियाएं जो हैं वो ही हमारे अर्थव्यवस्था के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। ओके, आप इसको इस तरीके से समझिए कि मान लो हमने गेहूं का पौधे लगाए, गेहूं की खेती हमने की, गेहूं से हमें क्या मिले, गेहूं का जब हमने उसकी कटाई की तो हमें गेहूं का जो दाने हैं वो मिले। उसके बाद में हम उस, हमने उसका परिवहन किया, एक जगह पर लेकर के गए, उसको इकट्ठा किया, उद्योग क्षेत्र में इसका उपयोग किया गया, गेहूं को पीस करके उसका आटा बनाया गया, आटे से फिर डबल रोटी बनाई गई और जो डबल रोटी है फिर उसका यूज़ किया गया। मतलब पौधे से जो हमें गेहूं मिले उसको उत्पाद तक बनाने में जो एक प्रोसीजर हुआ उसमें तीन तरीके की क्रियाएं शामिल हैं जिनको हम प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं के नाम से जानते हैं। तो जो प्राथमिक क्रियाएं जो होती है उसके अंतर्गत उन सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिसका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है। मतलब जो हम खेती करते हैं, जो हम कृषि करते हैं, उसमें किसी को भी उगाना, फिर उसको कटाई करना और उससे जो उत्पाद जो हमें मिलता है उसको निष्कर्षित करना, ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्राथमिक क्रियाओं में आती हैं। और इसमें शामिल है कृषि, मत्स्यन और संग्रहण, इसके अच्छे उदाहरण हैं। द्वितीय क्रियाओं की अगर हम बात करें तो इसमें संसाधनों के प्रसंस्करण से संबंधित है, मतलब इस्पात विनिर्माण, डबल रोटी पकाना और कपड़ा बुनना इन क्रियाओं के उदाहरण हैं। और तृतीय क्रियाएं जो हैं वो प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र को सेवा कार्यों द्वारा सहयोग प्रदान करती हैं, जैसे कि यातायात, व्यापार, बैंकिंग, बीमा, विज्ञापन, ये तृतीयक क्रियाओं के उदाहरण हैं। आप सिंपल लैंग्वेज में इस तरीके से समझिए कि जो हमारी प्राथमिक क्षेत्र है उसमें हम कोशिश करते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके जो हम जो उत्पादित करते हैं वो प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं। उसके बाद में दूसरा जो क्षेत्र है उसको हम उद्योग क्षेत्र के नाम से जानते हैं और जो तृतीयक क्षेत्र है जिसको हम अर्थव्यवस्था के बेसिस पर भी डिस्कस करते हैं इन तीनों क्षेत्रों को, तो तृतीयक क्षेत्र में सेवाएं क्षेत्र आती है। तो कृषि जो है वो एक प्राथमिक क्रिया है, मतलब फसलों, फलों, सब्जियों, फूलों को उगाना और पशुधन पालन इसमें शामिल है। विश्व में जो 50% लोग हैं वो कृषि से संबंधित क्रियाओं में संलग्न हैं। भारत की 2/3 जनसंख्या अब तक कृषि पर निर्भर है।
अब जो कृषि है वो किस चीज़ के ऊपर निर्भर करती है? तो अनुकूल स्थलाकृति, मतलब आपके पास जो जमीन है वहां पर स्थलाकृति अनुकूल होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि पहाड़ी क्षेत्र है तो वहां पर कृषि करना आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ रहेगा। मृदा और जलवायु कृषि क्रियाकलाप के लिए अनिवार्य है। जिस भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं कृषिगत भूमि कहलाती है। ओके, अब यहाँ पर मैप हमें दे रखा है और उसमें मैप में बता रखा है कि कौन सी जो क्षेत्र है वहाँ पर कृषि हो सकती है पूरे वर्ल्ड में। तो यहाँ पर ग्रीन ग्रीन कलर जो आपको दिख रहा है वो सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर कृषि हो सकती है। यहाँ पर अगर हम भारत का मैप देखें तो भारत का लगभग ये यहाँ पर नॉर्थ में हिमालयन क्षेत्र आ गया। वैसे अगर हम कंप्लीट क्षेत्र देखें तो कंप्लीट क्षेत्र जो है वो कृषि उपयोग वाला क्षेत्र है, इसीलिए दो तिहाई जनसंख्या जो है वो यहाँ पर कृषि पर निर्भर करती है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड है जैसे कि एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर यहाँ पर एग्री, सेरी, पीसी, विटी, हॉर्टी और प्लस में कल्चर। कल्चर का मतलब खेती करना और ये सारी चीजें उससे संबंधित जिनकी खेती की जाएगी। तो एग्रीकल्चर मतलब कृषि, मृदा की जुताई, फसलों को उगाना, पशुपालन का विज्ञान एवं कला है, इसे खेती भी कहते हैं। नेक्स्ट है सेरीकल्चर, रेशम उत्पादन। रेशम के कीटों का वाणिज्यिक पालन यह कृषक की आय में पूरक हो सकता है। नेक्स्ट है पिसीकल्चर, मत्स्य पालन। विशेष रूप से निर्मित तालाबों और पोखरों में मत्स्य पालन करना पिसीकल्चर कहलाता है। विटीकल्चर मतलब द्राक्षा कृषि, अंगूरों की खेती। नेक्स्ट है हॉर्टिकल्चर, उद्यान कृषि। वाणिज्यिक उपयोग के लिए सब्जियों, फूलों और फलों को उगाना हॉर्टिकल्चर कहलाता है। अब बात करेंगे कृषि तंत्र की। देखो, कृषि या खेती को एक तंत्र के रूप में देखा जा सकता है। इसके महत्वपूर्ण निवेश बीज, उर्वरक, मशीनरी और श्रमिक है। मतलब कृषि को करने में ये सारी चीजें आपको चाहिए ही चाहिए। जुताई, बुआई, सिंचाई, निराई, गुड़ाई, ये सारी कुछ अन्य संक्रियाएं हैं। इन तंत्र के निर्गतों के अंतर्गत फसल, ऊन, डेयरी और कुक्कुट उत्पाद आते हैं। मतलब लास्ट में आपको जो है वो ये सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे अगर आप ये सारी चीजें इन्वॉल्व करोगे तो। तो यहाँ पर भूमि के बारे में, कृषि के बारे में बता रखा है कि निवेश में आपको क्या-क्या चाहिए। मशीनरी लगानी पड़ेगी, बीज देने पड़ेंगे और रसायन जो है वो देने पड़ेंगे। प्रक्रम, प्रोसीजर जो है उसमें जुताई, बुआई, छिड़काव जो किया जाता है और निर्गत मतलब उत्पाद के रूप में आपको फसल मिल जाती है। अब यहाँ पर कौन-कौन से निवेश, जिसमें मानवीय निवेश क्या है, भंडारण, श्रम, मशीनरी, रसायन, ये मानवीय निवेश हैं। और भौतिक निवेश क्या-क्या है, सूर्य प्रकाश, तापमान, ढाल, मृदा, वर्षा, ये सारी चीजें जब अनुकूल होती हैं तब जाकर के फसल का उत्पादन होता है। कृषि के प्रकारों की बात कर लेते हैं। देखो, विश्व में कृषि विभिन्न तरीकों से की जाती है। भौगोलिक दशाओं, उत्पाद की मांग, श्रम और प्रौद्योगिकी के स्तर के आधार पर कृषि मुख्य प्रकार से दो भागों में वर्गीकृत की जा सकती है और ये है निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि। यहाँ पर बता रखा है जैविक कृषि के बारे में।
इस प्रकार की जो कृषि होती है उसमें रासायनिक खादों के स्थान पर जैविक खाद और प्राकृतिक पीड़कनाशी का उपयोग किया जाता है। फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए कोई आनुवंशिक रूपांतरण जो है वो बीजों में नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर हमने देखे कि कृषि दो प्रकार की, निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि। सिंपल तरीके से आप समझ लो कि सिर्फ जिंदगी जीने के लिए, जीवन यापन करने के लिए जो कृषि की जाती है उसको बोलते हैं निर्वाह कृषि, और वाणिज्यिक कृषि मतलब बड़े उद्योग स्तर पर जब उत्पादन किया जाए तो उसको बोलते हैं वाणिज्यिक कृषि। तो निर्वाह कृषि की अगर हम बात करें तो इस प्रकार की कृषि में जो कृषक प्रकार परिवार जो है उसकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कृषि की जाती है। पारंपरिक रूप से कम उपज प्राप्त करने के लिए निम्न स्तरीय प्रौद्योगिकी, मतलब जब सिर्फ परिवार के लिए किया जाता है ना तो उसमें टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता, ज़्यादातर जो है वो पारिवारिक श्रम मतलब परिवार के लोग मिलकर ही खेती कर लेते हैं। तो निर्वाह जो कृषि है उसको भी दो भागों में बांटते हैं, पुनः गहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह कृषि। गहन निर्वाह कृषि क्या होता है? इसमें किसान जो है वो छोटे भूखंड पर साधारण औजार, अधिक श्रम से खेती करता है। अधिक धूप वाले दिनों में युक्त जलवायु और उर्वर मृदा वाले क्षेत्र में एक वर्ष में एक से अधिक फसलें उगाई जा सकती हैं। चावल मुख्य फसल होती है, अन्य फसलों में गेहूं, मक्का, दलहन और तिलहन है। गहन निर्वाह कृषि जो है वो दक्षिणी, दक्षिणी पूर्वी और पूर्वी एशिया के सघन जनसंख्या वाले मानसूनी प्रदेशों में प्रचलित है। अब बात कर लेते हैं आदिम निर्वाह कृषि की। तो आदिम निर्वाह कृषि में स्थानांतरित कृषि और चलवासी परिवास, चलवासी पशुचारण जो है वो शामिल है। स्थानांतरित कृषि मतलब एक बार यहाँ पर कृषि की कुछ सालों तक, फिर यहाँ की जब वो जो उपजाऊपन है वो खत्म हो गया, दूसरी जगह जाकर के पेड़ पौधों को काट करके जमीन तैयार की, वहां पर कर ली। और चलवासी पशुचारण मतलब जो पशुओं में ही अपनी आजीविका चलाते हैं, अभी पशुओं को लेकर के यहाँ चरा रहे हैं, फिर यहाँ पर चले गए, फिर यहाँ पर चले गए। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमारे जम्मू कश्मीर वाला जो रीजन है वहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो गर्मियों के टाइम में पहाड़ी क्षेत्रों पर चल जाते हैं, जिनको गढ़वाल और बकरवाल जो जातियां हैं उनसे बिलोंग करते हैं, और सर्दियों के दिनों में वापस पहाड़ों से नीचे आकर के मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं। तो पशुचारण पर ही वो लोग डिपेंड करते हैं। स्थानांतरित कृषि की अगर हम बात करें तो अमेजन बेसिन के सघन वन क्षेत्र, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, दक्षिणी पूर्व एशिया और उत्तरी पूर्वी भारत के भागों में प्रचलित है स्थानांतरित कृषि। ये कहाँ पर होती है? जहाँ पर भारी वर्षा और वनस्पति जो है वो तीव्र पुनर्जनन, मतलब एक जगह आपने पेड़ काटे फिर उसको आपने कुछ समय के लिए छोड़ा तो दोबारा से यहाँ पर बहुत जल्दी पेड़ जो है वो पनप जाए, ऐसे जगह पर सबसे ज्यादा स्थानांतरित कृषि देखने को मिलती है। वृक्षों को काटकर जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है और तब राख को मृदा में मिला दिया जाता है। मक्का, रतालू, आलू और कसावा जैसी फसलों को यहाँ पर उगाया जाता है। भूमि की उर्वरता की समाप्ति के बाद वह भूमि छोड़ दी जाती है और कृषक नए भूखंड पर चला जाता है। स्थानांतरित कृषि को कर्तन और दहन कृषि के नाम से भी जाना जाता है।
अब ये जो स्थानांतरित कृषि है उसको पूरे विश्व में अलग-अलग भागों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है, ये आपको पता होनी चाहिए। बहुत बार एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि मिल्पा जो है वो कहाँ पर बोला जाता है स्थानांतरित कृषि को, ओके, या फिर झूमिंग, रोका, लदांग। तो देखो झूमिंग बोला जाता है हमारे उत्तरी पूर्वी भारत में, मिल्पा बोला जाता है मैक्सिको में, रोका बोला जाता है ब्राजील में और लदांग बोला जाता है मलेशिया में। अब बात कर लेते हैं चलवासी पशुचारण की। तो सहारा के अर्धशुष्क और शुष्क प्रदेशों में मध्य एशिया और भारत के कुछ भागों जैसे राजस्थान और जम्मू एंड कश्मीर में प्रचलित है इस प्रकार की कृषि। इस प्रकार की कृषि में पशु चारक अपने पशुओं के साथ चारे और पानी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर निश्चित मार्गों में घूमते हैं। इस प्रकार की गतिविधि जो है वो जलवायु बाधाओं, भूभाग की प्रतिक्रिया स्वरूप उत्पन्न होती है। पशु चारक मुख्यतः भेड़, ऊंट, मवेशी, याक और बकरियां पालते हैं। पशु चारक और उनके परिवारों के लिए दूध, मांस, ऊन, खाल और अन्य उपलब्ध ये अन्य उत्पाद उपलब्ध कराते हैं पशु। देखो जब भी आप राजस्थान वाले क्षेत्र में आओ तो आप देखना वहां पर सड़कों पर आपको इस तरीके के झुंड देखने को मिल जाएंगे जानवरों के। तो एक तरीके से वो कौन सी कृषि कर रहे हैं, चलवासी पशुचारण। अब बात कर लेते हैं वाणिज्यिक कृषि की। वाणिज्यिक कृषि में जो फसल उत्पादन है और पशुपालन बाजार में विक्रय हेतु किया जाता है, मतलब बड़े लेवल पर कृषि की जाती है। इसमें विस्तृत कृषि क्षेत्र और अधिक पूंजी का उपयोग किया जाता है। अधिकांश कार्य मशीनों से किया जाता है। वाणिज्यिक कृषि में वाणिज्यिक अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि जो है शामिल है। सबसे पहले बात कर लेते हैं वाणिज्यिक अनाज कृषि। तो इसमें जो फसलें हैं वो वाणिज्यिक उद्देश्य से उगाई जाती हैं। गेहूं और मक्का सामान्य रूप से उगाई जाती हैं। उत्तरी अमेरिका, यूरोप और एशिया के जो शीतोष्ण घास के मैदान हैं वहां पर वाणिज्यिक अनाज कृषि के प्रमुख क्षेत्र हैं। ये क्षेत्र सैकड़ों हेक्टेयर के बड़े फार्मों में युक्त युक्त विरल आबादी वाले क्षेत्र, मतलब आबादी तो है कम, क्षेत्र है ज़्यादा और उपजाऊ जमीन है, तो वहां पर ये खेती की जाती है। अत्यधिक ठंड जो है वो वर्धन काल को बाधित करती है, मतलब कृषि को बाधित करती है, तो ऐसे क्षेत्रों में केवल एक ही फसल जो है उगाई जाती है। अब बात करें मिश्रित मिश्रित कृषि की, तो इसमें भूमि का उपयोग भोजन व चारे की फसलें उगाने के लिए, मतलब यहाँ पर खेती भी की जाती है इसमें और साथ में पशुपालन भी किया जाता है। यह जो है यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिणी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिणी अफ्रीका में प्रचलित है। अब बात कर लेते हैं रोपण कृषि की। वाणिज्यिक कृषि का ही एक प्रकार है रोपण कृषि और इसमें चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला और कपास की एकल फसल उगाई जाती है। वृहद पैमाने पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। उत्पाद का प्रसंस्करण खेतों पर ही या निकट के कारखानों में किया जाता है। इस प्रकार इस कृषि में परिवहन जाल के विकास की अनिवार्यता होती है।
रोपण कृषि के मुख्य क्षेत्र विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। मलेशिया में रबड़, ब्राजील में कौवा, भारत और श्रीलंका में चाय इसके उदाहरण हैं। अब मुख्य फसलें, जो जो मेन मेन फसलें हैं उनके बारे में कुछ बेसिक फैक्ट डिस्कस करेंगे। जैसे कि बहुत बार इस तरीके से आपको किसी फसल के बारे में बता देंगे कि टेम्परेचर इतना होना चाहिए, इस तरीके की मृदा होनी चाहिए और इस समय में इसको उगाया जाता है। तो बताओ आंसर में चार ऑप्शन दे देंगे, पूछ लेंगे कि कौन सी ये फसल से रिलेटेड महत्वपूर्ण परिस्थितियां हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी फसल जो है वो किस तरीके से उगाई जाती है, कौन से समय में उगाई जाती है। बढ़ती हुई जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विविध प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। फसलें कृषि आधारित उद्योगों के लिए कच्चे माल की आपूर्ति करती हैं। गेहूं, चावल, मक्का और बाजरा मुख्य खाद्य फसल हैं। जूट और कपास जो है वो रेशेदार फसल है। चाय और कहवा जो है वो मुख्य पेय फसल है। बात कर लेते हैं चावल की। विश्व की मुख्य खाद्य फसल है, मतलब खाने में अगर हम बात करें तो मैक्सिमम पॉपुलेशन चावल खाती है। उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। चावल के लिए उच्च तापमान होना चाहिए, अधिक आर्द्रता होनी चाहिए और वर्षा की आवश्यकता भी होती है। यह फसल जो है वो चीका युक्त जलोढ़ मृदा, जिसमें जल रोकने की क्षमता हो, ओके, इस तरीके का पानी भरा हुआ होना चाहिए जमीन में, वहां पर सबसे ज्यादा होती है ये फसल। चीन चावल उत्पादन में अग्रणी है, इसके बाद भारत, जापान, श्रीलंका और मिस्र है। अनुकूल जलवायु दशाओं जैसे कि पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में एक वर्ष में दो से तीन फसलें उगाई जाती हैं चावल की, क्योंकि वहां पर जो दशाएं हैं वो काफी ज्यादा अनुकूल हैं। अब बात कर लेते हैं गेहूं की। तो गेहूं के वर्धन काल में तापमान मध्यम और वर्षा होनी चाहिए, लेकिन जब गेहूं की कटाई हो रही हो ना तब तेज धूप की आवश्यकता होती है। इसका विकास जो है वो सुअपवाहित दोमट मृदा में सर्वोत्तम ढंग से होता है। गेहूं संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना, रूस, यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया और भारत में विस्तृत रूप से उगाया जाता है। भारत में शीत ऋतु में उगाया जाता है, मतलब रबी की फसल में उगाया जाता है भारत में। नेक्स्ट है मिलेट। मोटे अनाज के रूप में भी जाने वा, जानने वाली है ये फसल और कम उपजाऊ और बलुई मृदा में इसको उगाया जाता है। ये ऐसी फसल है जिसे कम वर्षा और उच्च से मध्यम तापमान और पर्याप्त सूर्य की प्रकाश की आवश्यकता होती है। ज्वार, बाजरा और रागी भारत में उगाए जाते हैं। नाइजीरिया, चीन और नाइजर इसके अन्य उत्पादक देश हैं। बात कर लेते हैं मक्का की। मक्का के लिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप की आवश्यकता होती है। इसे सुअपवाहित उपजाऊ मृदा की आवश्यकता होती है। मृद मक्का जो है उत्तर अमेरिका, ब्राजील, चीन, रूस, कनाडा और भारत और मैक्सिको में उगाई जाती है। मक्का जो है इसको कॉर्न के नाम से भी जाना जाता है और विश्व में इसकी बहुत सारी रंग बिरंगी प्रजातियां पाई जाती हैं।
कपास की बात कर लेते हैं। कपास की वृद्धि के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा, दो, दो सौ से दो सौ दस पाला रहित दिन, मतलब जब कपास को उगाया जाए 200 से 200 दिन तक जो है वो पाला नहीं पड़ना चाहिए और तेज चमकीली धूप की भी आवश्यकता होती है। काली और जलोढ़ मृदा में सर्वोत्तम उगती है कपास। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, ब्रा-, पाकिस्तान, ब्राजील और मिस्र जो है वो कपास के अग्रणी उत्पादक हैं और सूती वस्त्र उद्योग के लिए महत्वपूर्ण कच्चा माल है। अब बात करेंगे पटसन की, तो इसको सुनहरा रेशा के नाम से भी जाना जाता है। जलोढ़ मृदा में ये अच्छे से उगता है। उच्च तापमान, भारी वर्षा, आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। यह फसल उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में उगाई जाती है और भारत और बांग्लादेश पटसन के अग्रणी उत्पादक हैं। इनके जो रेशे हैं ना, उनका उपयोग किया जाता है वस्त्र बनाने के लिए, पटसन का उपयोग। और ये कै-, कैसे रेशे हैं? प्राकृतिक रेशे हैं। कॉफी, इसके लिए गर्म और आर्द्र जलवायु, सुअपवाहित दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। इस पर, इस फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त है। ब्राजील कॉफी का अग्रणी उत्पादक है और इसके पश्चात कोलंबिया और भारत है। ओके, नेक्स्ट है चाय। बागानों में उगाई जाने वाली पेय फसल है। इसकी कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु और वर्ष भर जो है वो समवितरित उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। ओके, ढाल जो है वो मंद होने चाहिए। पत्तियों को चुनने के लिए अधिक संख्या में श्रमिकों की आवश्यकता होती है। अब बात कर लेते हैं कृषि के विकास की। कृषि का विकास कैसे कैसे देखने को मिलता है। देखो, जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे वैसे कृषि का विकास होना चाहिए, क्योंकि कृषि का उत्पादन बढ़ेगा तभी जनसंख्या की डिमांड हम पूरे कर पाएंगे। तो इसके लिए कई तरकी-, तरीकों को अपनाया जा रहा है, जैसे कि, अ, बोई जाने वाली संख्या, फसलों की संख्या को बढ़ाकर, बोए जाने वाले क्षेत्र को बढ़ाकर, सिंचाई सुविधाओं में सु-, सुधार करके, उर्वरकों और उच्च उपज देने वाले बीजों के प्रयोग द्वारा कृषि का जो मशीनीकरण किया जा रहा है, इससे भी कृषि का विकास का काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। कृषि के विकास का चरम लक्ष्य जो है वो खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना है, ताकि जो सभी हमारी जो जनसंख्या है पूरे वर्ल्ड की, उसको, अ, एक मात्रा में, मतलब एक पर्याप्त मात्रा में अन्न की अवेलेबिलिटी हो सके। तो कृषि का विकास विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न गतियों से हुआ है। विभिन्न जनसंख्या वाले विकासशील देश अधिकतर गहन कृषि करते हैं, जहां छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविका उपार्जन के लिए फसलें उगाई जाती हैं। बड़ी जोतें वाणिज्यिक कृषि के लिए अधिक उपयुक्त होती हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में। अब यहाँ पर दो एग्जाम्पल दे रखे हैं। भारत का एग्जाम्पल दे रखा है कि भारत में कैसे खेती होती है, खेती होती है, और संयुक्त राज्य अमेरिका का। तो यहाँ पर भारत के बारे में बता रखा है कि भारत में जो है वो अभी भी मानवीय श्रम के बेसिस पर खेती ज़्यादा होती है। अभी भी जो है हमारे यहाँ के जो किसान हैं वो एक तरीके से जो टेक्नोलॉजी है उसका काफ़ी कम यूज़ करते हैं। वो ज़्यादातर जो कृषि है वो अपने जीविका उपार्जन के लिए वाणिज्यिक लेवल पर बहुत कम कृषि हमारे यहाँ पर की जाती है। ओके, और दूसरा, अगर हम यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका के बारे में बात करें तो हाँ, भारत में ये भी है कि भारत में क्या होता है कि जब कृषि का उत्पादन वाणिज्यिक लेवल पर नहीं किया जाता है तो जो भी उत्पादन होता है उसको स्टोर करने के लिए आपके पास में अच्छे से स्टोर हाउस नहीं होते हैं। ओके, तो विवश हो जाते हैं हमारे यहाँ के किसान जो हैं कि जो भी आपको कीमत मिल रही है उसके बेसिस पर आप अपने कृषि उत्पादों को बहुत कम कीमत पर भी वही बार बेच देते हैं, जिसकी वजह से हमारे जो किसान हैं वो एक व्यवसाय की तरह कृषि को नहीं करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें संयुक्त राज्य अमेरिका की तो वहाँ के खेतों की जो आकार है, अगर हमारे इंडिया से कंपैरिजन तो काफ़ी बड़े-बड़े खेत होते हैं और मैक्सिमम वहाँ पर जो टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, मानवीय श्रम काफ़ी कम होता है और ज़्यादातर वो फसलें की जाती हैं जिनका अच्छा जो है वो रिजल्ट मिलता है। दूसरा, टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, टेक्नोलॉजी में इस तरीके का भी यूज़ किया जाता है कि वो अपनी खेती की मृदा को टाइम टू टाइम उसको चेक करवाते हैं। चेक के बेसिस पर ही कौन से जो हैं उनको केमिकल यूज़ करने चाहिए, कौन से फर्टिलाइजर्स यूज़ करने चाहिए, इस तरीके से करते हैं। उनकी खेती को वो एक तरीके से बहुत सारी टेक्नोलॉजी के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, देख पाते हैं कि उनकी खेती को टेक्नोलॉजी के थ्रू डायरेक्टली, जैसे हम है ना कि किसी एरिया को आपने जो है कैप्चर किया तो उसमें आप देख पाओ कि अच्छा इस एरिया में प्रॉब्लम हो रही है। इसी तरीके से खेती इतने बड़े लेवल पर होती है वहाँ पर कि टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है वो कनेक्ट कर पाते हैं, इमेज को देख पाते हैं, अच्छा इस लेवल पर हमें ज़्यादा कुछ ज़रूरत है या इस एरिया में हमें पानी की ज़रूरत है, इस तरीके से। तो टेक्नोलॉजी का इतना अच्छे लेवल पर किया जाता है, मशीनरी जो है उसका काफ़ी यूज़ किया जाता है यहाँ पर। इस तरीके से जो है वो छिड़काव किया जाता है, मतलब मशीनरी जो है वो उसका ज़्यादा यूज़ होता है वहाँ पर। इस तरीके से आप समझिए कि यहाँ पर कटाई हो रही है, साथ ही साथ में जो है वो निकल भी रहा है जो प्रोडक्ट है वो। तो यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका में जो किसान है वो एक व्यवसायी की तरह खेती करता है। हमारे इंडिया में एक खेतीहर किसान की तरह जो है वो खेती नहीं की जाती है। मतलब इतना ज़्यादा डिफरेंस है इंडिया में और जो अदर कंट्रीज़ है, विकसित जो देश हैं वहाँ पर खेती की प्रक्रिया में। ओके, तो ये आज का हमारा चैप्टर नंबर 4 था class 8 geography का। अगर आप यहाँ तक आए हैं, चैप्टर आपको अच्छा लगा है, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.